मैं हूं प्रमोद मल्लिक और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम। कांग्रेस के एक बहुत बड़े नेता को ऑपरेशन ब्लू स्टार की याद आई है और ये नेता हैं पंजाब के मुख्यमंत्री captainamrindersingh. Captainamrindersingh ने केंद्र सरकार को आगाह किया है कि पंजाब में स्थिति नियंत्रण के बाहर जाए उसके पहले इस समस्या का समाधान कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर पंजाब के लोगों का गुस्सा बढ़ा तो पाकिस्तान इसका फायदा उठा सकता है। यह बात उन्होंने किसान आंदोलन पर हुए एक सर्वदलीय सभा में कही। लेकिन captainamrindersingh ने के बयान का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा वो है जिसमें उन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार की चर्चा की है। उन्होंने ये कहा है कि अतीत में पंजाब के लोगों ने बयालीस मांगें रखी थी और उस, उन मांगों के समर्थन में आंदोलन किया था, धरने पर बैठे थे और बाद में स्थिति जब नियंत्रण के बाहर हो गई तो वहां ऑपरेशन ब्लू स्टार करना पड़ा। मैं आपको याद दिला दूं कि ब्लू स्टार क्या था। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में केंद्र सरकार ने सिखों के सबसे पवित्र गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर जो कि अमृतसर में है, वहां छुपे हुए आतंकवादियों को बाहर निकालने के लिए सेना भेज दी थी। जो सैनिक कार्रवाई हुई थी उसे ऑपरेशन ब्लू स्टार कहा गया था। उसमें खालिस्तानी आंदोलन के नेता भिंडरावाला समेत कई लोग मारे गए थे और कुछ जवान भी घायल हुए थे। उससे सिखों की भावनाएं काफी आहत हुई थी और उसी साल उसके कुछ महीनों बाद ही दिल्ली में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के सुरक्षा गार्डों ने उन्हें गोली मार दी थी, उनकी हत्या कर दी थी। लेकिन इसके बाद दिल्ली समेत देश के कई शहरों में सिख विरोधी दंगे हुए थे और उसमें बड़े पैमाने पर सिख मारे गए थे या घायल हुए थे और इसका आरोप कांग्रेस पार्टी पर लगा था। यह कहा गया था कि कांग्रेस पार्टी के लोगों ने, उनके स्थानीय नेताओं ने सिखों के खिलाफ लोगों को भड़काया और सिखों पर हमले किए। उसमें उस समय के कई नेताओं का नाम, कई नेताओं के नाम सामने आए थे, जिसमें जगदीश टाइटलर और सज्जन कुमार अभी भी है। सज्जन कुमार को दिल्ली की एक अदालत से सजा हुई और अभी वो जेल में है, वो कांग्रेस के नेता थे। इसी तरह जगदीश टाइटलर के खिलाफ भी ये आरोप लगा था और तो और कमलनाथ के खिलाफ भी ये आरोप लगा था। हालांकि कमलनाथ के खिलाफ कोई मामला नहीं चला, वो भी वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो सवाल यह उठता है, महत्व captainamrindersingh के बयान का महत्व यह है कि वो कांग्रेस के नेता हैं, वो कांग्रेस सरकार के मुख्यमंत्री हैं और वो ऑपरेशन ब्लू स्टार की बात करते हैं। यह महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि कांग्रेस को देर से ही सही अगर ऑपरेशन ब्लू स्टार की याद आती है और अगर Congress party operation blue star से कुछ सीखना चाहती है तो निश्चित तौर पर इसे महत्वपूर्ण माना जाएगा। यह महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि जैसा आपको पता है कि कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली की सीमा से सटे हुए हरियाणा उत्तर प्रदेश में हजारों की संख्या में प्रदर्शनकारी किसान बैठे हुए हैं, जो कि उन कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग। इसमें बहुत बड़ी संख्या पंजाब से आए हुए लोगों की है, जिनमें सिख प्रमुख हैं। सिखों के बीच एक तरह की अलगाववाद की भावना बढ़ती जा रही है, ये भी रिपोर्ट है। इसके पहले केंद्र सरकार और बीजेपी जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसके नेताओं ने एक नहीं कई बार ये कहा कि इस ये आंदोलन खालिस्तानी इसके पीछे है, पाकिस्तान इसके पीछे है, और तो और लोगों ने चीन का भी नाम लिया था। तो ऐसे समय जब केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट के में दिए हुए हलफनामे में खालिस्तानी तत्वों के शामिल होने की बात करती है, ऐसे समय जब कांग्रेस पार्टी के लोग आ, ऑपरेशन ब्लू स्टार की बात करते हैं और सिख भावनाएं आहत हो रही हैं, यह महत्वपूर्ण है कि captainamrindersingh के बयान को सही परिप्रेक्ष्य में देखा जाए और केंद्र सरकार सिखों की भावनाओं को शांत करने के लिए जल्दी से जल्दी किसान आंदोलन का कोई न कोई रास्ता ढूंढ निकाले। आप देख रहे हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, हमारे ट्विटर अकाउंट को फॉलो करें और देखते रहें सत्य हिंदी डॉट कॉम।